हेलो फ्रेंट्स आप देख सकते हैं राजेस प्योपी डिजाइन अब इस पर मैंने मट्रियल लगाने जा रहे हैं प्योपी प्लाश्टर पैरिस जिससे की मोल्डिंग सीधी आएगी यह देखिए माल लगा रहे हैं इस पर चट देखिए कितनी खराब है आपकी बहुत छट खराब है इसकी उसी लिए प्योपी लगती है क्योंकि सीधी आपकी छट आ जाए तब इसी पर डिजाइन बनेगी तब ही और अच्छा लगेगा इस पर आप देख सकते हैं साट्रिंग वाली छट है छट बहुत खराब है इसे उपर नीचे पहुच छट है कि इससे क्या होता है जो लहर आती है कहीं कहीं मोल्डिंग में वह लहर नहीं मिलेगी आपको इसलिए फंटे से पूरा भेस मिलाया जाएगा कि आप कि आप कि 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 देखिए फंटे लगाने जाले है इसे पूरा पूरा सिधा आजाएगा फिर उसी की लेबल से पूरी छट किले भूगी यह कि आप देख सकते हैं एक दम सीधा रहा है कि इसी से पूरी च्छट भी लेबल हो जाएगी पूरी च्छट लेबल हो गई देख सकते हैं पूरा भेसे मिल चुका है अब आपको दिखाते हैं च्छट लेबल की सफाई कैसे लगाते हैं यह मैं च्छट की सफाई लगा रहा हूं आप देख सकते हैं कि आपकी च्छट पूरी लेबल है एक दम किलियर अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि डिजाइन किस तरीके से बनाते हैं कि वीडियो ज्यादा लंबा हो जाएगा इसलिए पूरी डिजाइन नहीं आपको दिखा सकें आप देख सकते हैं सफाई लगा रहा है कि आपको देख सकते हैं आपको देख सकते हैं कि आपको देख सकते हैं आपको देख सकते हैं कि आपको देख सकते हैं आपको देख सकते हैं कि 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 आपको देख सकते हैं आप देख सकते हैं इसमें के लियर हो गया आपका यह पूरी छत लेबल हो चुकी है आपकी जो साइट में मैंने पहले बता रखा है कि इसमें बॉर्डर खीचेगा तो एकदम किलियर स्थीध हाएगा जो छत आपकी जो है यह देखिए एकदम किलियर है पूरा लेबल है इसी पर डिजाइन आपकी बनेगी तभी यह परफेक् लापका